चलिए फ्रेंड्स, DALGONA coffee cake बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने one tablespoon instant coffee powder लिया है। उसमें मैं तीन टेबलस्पून शुगर ऐड करूँगी और तीन टेबलस्पून हम लोग गर्म पानी ऐड करेंगे। ये तीनों मिक्सचर को हमें इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से अच्छे से फेंट लेना है, कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। अगर आप इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ करेंगे फ्रेंड्स तो आपका काम जल्दी हो जाएगा, ये जल्दी से फ्लफ़ी हो जाएगा। अगर आप हैंड विस्क का यूज़ करेंगे उससे भी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेगा, कम दस से बारह मिनट लगेंगे, इससे एक से दो मिनट में हो जाता है। आप देखिए कितने अच्छे से फ्लफ़ी हो गया है, ये एकदम साइज़ में डबल हो गया है, कलर चेंज हो गया है। हमारे DALGONA coffee की जो क्रीम है वो रेडी है एकदम। अब मैं इस क्रीम में से दो टेबलस्पून निकाल ले रही हूँ ताकि हम इसे आइसिंग में यूज़ कर सके बाद में। अब हम इसे बाजू में रखेंगे और केक का BTR रेडी करेंगे। यहाँ पर मैंने एक cup maida लिया है, उसमें दो tablespoon milk powder add किया है और one tablespoon cocoa powder add किया है। अब हम इस तीनों Ingredients को छान लेंगे अच्छे से। अब मैं इसमें three fourth cup powder sugar add करूँगी। आप शुगर की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर three fourth cup powder sugar add करी है। अब हम ये ड्राई Ingredients अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें ये दोनों Ingredients को DALGONA coffee में इन्फ्यूज़ करना है, मतलब जो दूध हम यूज़ करेंगे वो, ये ड्राई Ingredients और जो हमने क्रीम प्रिपेयर करी है अभी वो, उसमें हम डालकर अच्छे से एक स्मूथ BTR रेडी करेंगे। अब मैं यहाँ पर वन थर्ड का वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर रही हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा हम लोग का फ्लावर वाला मिक्सचर डाल रही हूँ। अब एक हैंड विस्क की मदद से मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। यहाँ पर मैंने कुछ ड्रॉप्स vanilla essence डाले हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। अब मैं इसमें बचा हुआ फ्लावर मिक्सचर डाल रही हूँ और मैं अब थ्री फोर्थ कप दूध का यूज़ कर रही हूँ। धीरे धीरे करके हमें दूध यूज़ करना है। हमें एक lump free smooth batter ready करना है, तो आप थ्री फोर्थ कप दूध ले लीजिए, उसके जितना BTR में जाएगा उस हिसाब से धीरे धीरे करके डालिए। एक lump free smooth batter ready कीजिए। जब हमारा दूध अच्छे से मिक्स हो जाएगा BTR में, जब हमारा BTR एकदम रेडी हो जाएगा, तब हम उसमें इनो डालेंगे फ्रेंड्स। हाँ, इनो का यूज़ करेंगे आज हम इस केक में। हमने baking powder और soda ऐड नहीं किया है, हम लोग इनो ऐड करेंगे। आप लेमन फ्लेवर वाला इनो ले सकते हैं, कोई भी फ्लेवर का इनो चलेगा। बस पूरा सैशे उसमें डाल दीजिए। इससे हमें ओवर मिक्स नहीं करना है, डाल के मिक्स करके हमने जो ग्रीस टिन पहले से प्रिपेयर करके रखा है उसमें हम तुरंत BATTER डाल देंगे। ज़्यादा देर हमें इनो डालने के बाद BATTER को नहीं रखना है। अब हम इस BATTER को टैप कर लेंगे जिससे एयर बबल सारे निकल जाएं और हम इसे cooker में कुक करेंगे कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए, या जब तक चाकू या नाइफ़ या आपका टूथपिक क्लियर ना निकल जाए तब तक। अब आप देख सकते हैं मैंने केक निकाल लिया है, इसे आधा पौना घंटा ठंडा कर लिया है। अब मैं इसे डीमोल्ड करूंगी। साइड्स को अच्छे से निकाल के आप केक को डीमोल्ड कीजिए। उसके बाद butter पेपर है जो वो निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं हम लोग का कितना spongy fluffy moist DALGONA cake ready हुआ है, वो भी एगलेस, विदाउट एग और विदाउट ओवन। अब मैं आइसिंग के लिए व्हिपिंग क्रीम लूँगी फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पर हाफ कप व्हिपिंग क्रीम ली है, ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम है। अब हमें इसे अच्छे से व्हिप करना है। आपने मेरा video तो देखा ही होगा कैसे हमें क्रीम व्हिप करते हैं, तो अगर आप चाहें तो वो video भी देख सकते हैं। जैसे ही आपको सॉफ्ट पीक्स दिखने लगे फ्रेंड्स, तो इसमें हमें एक टेबलस्पून पाउडर शुगर या आइसिंग शुगर ऐड करनी है। और जो हमने दो टेबलस्पून जो DALGONA coffee का जो मिक्सचर रेडी किया था वो हम इसमें डालेंगे, जिससे अच्छा कॉफ़ी का फ्लेवर आ जाएगा आइसिंग में। अब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ, अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ आइसिंग में। अब हमारी व्हिपिंग क्रीम रेडी है आइसिंग करने के लिए। अब आप देख सकते हैं मैंने केक ले लिया है। केक को आप प्लीज़ ठंडा कर लीजिए कम से कम एक से दो घंटा आइसिंग करने से पहले। अब मैं इसे दो लेयर में काट रही हूँ। आइसिंग करने का स्टेप फ्रेंड्स टोटली ऑप्शनल है। अब मैं इसमें शुग-, सिंपल शुगर सिरप लगा रही हूँ, जिसमें शुगर और वाटर रहता है। वो लगाने से हमारा केक मॉइस्ट रहता है। अब मैं इस पे आइसिंग कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर दूसरा केक लेयर रख रही हूँ। इस पे भी हम सिंपल शुगर सिरप लगा देंगे। अब मैं इसे फाइनल आइसिंग कर रही हूँ।
ये कॉफ़ी लवर्स के लिए बहुत अच्छा केक है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा ऑप्शन है केक का। अगर जिनको कॉफ़ी पसंद है वो ये केक बहुत पसंद करेंगे। तो आपके घर में किसी को कॉफ़ी पसंद हो तो प्लीज़ ये केक ज़रूर बनाएँ और मेरे साथ आपके कमेंट्स ज़रूर शेयर कीजिए, फीडबैक ज़रूर दीजिए मुझे कि आपको कैसा लगा केक, कैसा बना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए और बेल बटन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे मेरे नए वीडियोस की। आप देख सकते हैं मैंने अभी केक ऐसी आइसिंग कर दी है, ये सिंगल लेयर आइसिंग है फ्रेंड्स। अब मैं इस पे टॉप पे थोड़े से फ्लावर्स बना रही हूँ। ये केक बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है। आप प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब मैं आपको इसका एक स्लाइस कट करके बताऊंगी कि हमारा केक कितना अच्छा स्पॉन्जी फ्लफ़ी रेडी हुआ है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा केक रेडी हुआ है। Thank you for watching friends.